So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में बात होंगी NHPC की। वीडियो को आगे कंटिन्यू करो उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स आपको मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। NHPC लिमिटेड की अगर हम बात कर लें तो स्टॉक शानदार है, छोटा सा शेयर है, पीएसयू स्टॉक है। और वही अगर देखें स्टॉक की खासियत मैं आपको बताता हूँ कि ये स्टॉक अगर देखें गवर्नमेंट के अंडर आता है, ठीक है। और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, यानी अगर देखें इसका नाम ही अगर आप देखोगे national hydro power corporation limited, यानी यहाँ पर गवर्नमेंट का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट में अगर कोई आईएमपी स्टॉक है तो ये उसका नाम है NHPC। महारत्न में ये आता है। और वही अगर आप देखोगे तो NHPC जैसा NHPC जैसा स्टॉक जो सिर्फ अस्सी रुपये के राउंड अप ट्रेड कर रहा है, वो पा-, टाटा पावर, अडानी पावर जैसी बड़ी बड़ी कंपनियों को अपने ऑर्डर्स भी देता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर देखें NHPC के अंडर कई सारे प्रोजेक्ट हैं, ऑलरेडी ये कई सारे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करता है। देश के हर छोटे बड़े प्रोजेक्ट्स में इसका यहाँ पर इन्वॉल्वेशन होता ही होता है। और यहाँ पर अगर देखें ये ज़्यादा प्रोजेक्ट जो रहता है उनमें से आधे प्रोजेक्ट ये प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज़ को दे देते हैं। तो ऐसी चीज़ें यहाँ पर हम देखते आ रहे हैं, ठीक है। हाल ही में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो NHPC है, NHPC ने गुजरात गवर्नमेंट के साथ भी लगभग 4000 करोड़ की डील की है। और उसके बाद अभी अगर देखें तो फरवरी में और बड़ी डील्स यहाँ पर होने वाली है, और बड़ी डील्स यहाँ पर हो सकती है NHPC में। तो यहाँ पर अगर देखें वाइन प्रोजेक्ट से रिलेटेड एक चीज़ आ रही है सामने। NHPC यहाँ पर इम्पेलीमेंट यहाँ पर, अ, टेंडर जारी करने वाली है, इशू करने वाली है, जिसको लेकर एक बड़ी न्यूज़ आई थी। और वही अगर देखें जो भी, अ, ग्लोबल बेस्ड हो या फिर इंडिया बेस्ड डेवलपर्स हो, उन्हें इम्पैनल के लिए यहाँ पर इनवाइट किया जाएगा। और यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर एक प्रोजेक्ट रहेंगे, उसके ऊपर बिडिंग हो सकती है। तो इसके लिए डॉक्यूमेंट, अ, जो है उसकी कॉस्ट यहाँ पर लगभग 120 डॉलर के अराउंड होने वाली है। और यही अगर देखें जो ये बिड्स है वो सबमिट करना होगा 17 फरवरी के अराउंड। यहाँ पर NHPC की NHPC की ओर से एक इशू यहाँ पर जारी किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बड़ी चीज़ है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर 17 तारीख को, अ, जो है एक दस हज़ार का यहाँ पर कॉस्ट रहेंगी बिडिंग के लिए। बट वही अगर देखें तो कंपनी की वैल्यूएशन कितनी रहनी चाहिए बिड करने के लिए, कंपनी, अ, का जो एनुअल नेटवर्थ है वो कितना रहना चाहिए। तो एनुअल नेटवर्थ लगभग लगेगा 12.5 बिलियन।
बिल्कुल 12.5 बिलियन यहाँ पर अगर देखें डॉलर्स में अगर मैं बात करूँ 150.85 मिलियन डॉलर, तो यहाँ पर ए डरिंग लास्ट फाइव इयर्स, पिछले पाँच साल का ये एक एनुअल नेटवर्थ होना चाहिए। तो यहाँ पर ये कुछ क्राइटेरिया रहने वाले हैं। तो वही अगर देखें इससे ये चीज़ पता चलती है कि गवर्नमेंट यहाँ पर एक बड़ा डिसीजन लेने वाली है। गवर्नमेंट यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा डिसीजन लेने वाली है वाइंड प्रोजेक्ट से रिलेटेड, वाइंड एनर्जी से रिलेटेड। तो यहाँ पर ये पहले भी कई बड़े प्रोजेक्ट यहाँ पर ऑलरेडी रख चुके हैं। और जैसे मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज़ को ये इन्वाइट करते हैं और एग्जैक्टली फिर से वही चीज़ हमें देखने को मिल सकती है। तो अभी वाइन प्रोजेक्ट में भी एक बड़ा बीटिंग होने वाला है, तो फरवरी में तो एक बड़ा धमाका है ही है। उसके अलावा फरवरी में और एक बड़ी चीज़ हो सकती है, वो है डिविडेंड। डिविडेंड आपको मिल सकता है फरवरी के मंथ में, इसको लेकर भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। और वही अगर देखें पहले भी कंपनी लगभग तेईस बार डिविडेंड्स के अनाउंसमेंट कर चुकी है। यहाँ पर अगर हम बात कर लें तो कंपनी पहले इंटीरियम डिविडेंड तो दे चुकी है कई बार, हमेशा से ही हम देखते आ रहे हैं कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पर डिविडेंड हमें मिले हैं। इंटरिम डिविडेंड जब भी हमने देखे हैं हमें वो फरवरी के मंथ में मिलते आ रहे हैं, ठीक है। तो 2023 के 17 फरवरी में हमें डिविडेंड मिला था। और वही अगर देखा जाए इंटरिम डिविडेंड में बात करूँ 2022 की तो 22 फरवरी 2022 में डिविडेंड मिला, ठीक है। फिर उसके बाद वापस से 2021 के 22 फरवरी को मिला, फिर उसके बाद 2020 के 17 फरवरी को मिला, फिर उसके बाद 18 फरवरी 2019, 20 फरवरी 2018। तो यहाँ पर अगर देखें एक पैटर्न यहाँ पर कंपनी ने सेटल किया है, एक पैटर्न के बिहाफ पर ही हमें डिविडेंड मिला है 17, 18, 20 और 22। तो इन तारीखों के अराउंड अराउंड हमें डिविडेंड मिल सकता है, इसकी रिकॉर्ड डेट हो सकती है। तो इसकी डिविडेंड हिस्ट्री से तो हमें यही पता चलता है। और डिविडेंड इंटरिम डिविडेंड जो है वो बिल्कुल हाई ही रहता है हमेशा से ही फाइनल डिविडेंड के कंपैरिजन में। तो बिल्कुल ये चीज़ भी हमने यहाँ पर काफ़ी हद तक नोट डाउन की हुई है, ठीक है। कंपनी में बढ़त के पीछे का कारण तो आपको पता ही है। यहाँ पर अगर देखें गवर्नमेंट की ओर से ऑप्स लाया गया, बिल्कुल गवर्नमेंट्स ने अपने यहाँ पर कुछ शेयर जो है बेचे, लगभग यहाँ पर अनुमान लगाया जा रहा है अड़तीस करोड़ के अराउंड तक के शेयर्स बेचे। फिर उसके बाद जो इंस्टीट्यूशनल्स बायर्स है उन्होंने 6000 करोड़ के शेयर्स यहाँ पर खरीदे, लगभग 91 करोड़ के अराउंड 91 करोड़ शेयर्स यहाँ पर उन्होंने बाय किए। तो एक बड़ी न्यूज़ है। तो यहाँ पर जब गवर्नमेंट जब यहाँ पर लाया ऑप्स लाए, ऑफर फॉर सेल, जब उन्होंने न्यूज़ यहाँ पर आई तब तो स्टॉक में गिरावट रही। स्टॉक अगर देखें काफ़ी हद तक गिरा था। तभी हमने कहा था कि यहाँ पर से भले ही स्टॉक में गिरावट आ रही हो, बट यहाँ पर गिरावट में ही बाइंग करने का फ़ायदा है, क्योंकि यहाँ से एक बड़ा जंप देखने को मिल सकता है। एग्जैक्टली जैसे ही वो चीज़ हुई वैसे ही स्टॉक में एक बड़ी बढ़त आई। यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिलती है।
यहाँ पर अगर देखें ऑफर फॉर सेल था छाछठ रुपये के अराउंड और इंस्टीट्यूशनल्स बायर्स ने स्टॉक को खरीदना स्टार्ट किया सिक्सटी एट रुपीज़ के अराउंड। फिर वही अगर देखें सत्रह जनवरी से अठारह जनवरी तक स्टॉक चार रुपये पैंतालीस पैसे तक गिरा, ठीक है। उसके बाद अठारह जनवरी के बाद अगर की तेज़ी की अगर मैं बात कर लूँ, सिर्फ दो दिनों के अंदर अंदर ही स्टॉक यहाँ पर बारह रुपये छः पैसे के अराउंड तक की एक रैपिड ग्रोथ बताता हुआ नजर आया। एक बिल्कुल एक तगड़ी ग्रोथ यहाँ से स्टॉक ने बता दी, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स है, जो काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर हमें नज़र आ जाती है। लास्ट ट्रेडिंग सीजन तो 81.40 रुपीज़ के अराउंड तक के रिटर्न है और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें कल के एक ही दिन के अंदर अंदर स्टॉक ने दस रुपये तीस पैसे का हाई यहाँ पर लगाया, यही इसका फिफ्टी टू वीक्स का नया हाई है। और लास्ट सिक्स मंथ में तो आप देख ही सकते हो सत्रह रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक बढ़ा है, छः महीने में चौंतीस रुपये तक बढ़ा है। और वही अगर हम बात कर लें तो स्टॉक में वॉल्यूम किस तरीके से काम करता है, वॉल्यूम भी यहाँ पर काफ़ी हद तक आईएमपी है गाइस। वॉल्यूम की अगर मैं बात कर लूँ तो कल काफ़ी हद तक तगड़ा वॉल्यूम हमें देखने को मिला है। एक बड़े वॉल्यूम यहाँ पर हमें देखने को मिले हैं, लगभग 28 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमने कल के दिन देखा। और वही अगर बात करें 28 करोड़ कल के दिन था, और वही अगर मैं बात करूँ लास्ट ट्रेडिंग सीजन से एक दिन पहले, यानी मैं परसों के दिन की अगर बात करूँ तो 23 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू था और 10 करोड़ के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। तो वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर दो ही दिनों के अंदर अंदर स्टॉक 50 करोड़ से भी ज़्यादा का इसमें एक्सचेंज हो गया है, ट्रेड्स यहाँ पर एक्सचेंज हो गए हैं, जो काफ़ी बड़े नंबर है। 50 करोड़ शेयर्स यहाँ पर एक्सचेंज हुए हैं, जो काफ़ी बड़ा नंबर है। और रिटर्न भी अगर आप देखोगे लास्ट वन ईयर के रिटर्न ही आप देखो तो 88.97% है और थ्री मंथ्स के 56%, जो काफ़ी अच्छे नंबर यहाँ पर नज़र आते हैं। तो जब से ऑप्स आया है, ऑफर फॉर सेल आया है, काफ़ी सारे जो पावर सेक्टर की शेयर्स हैं उनमें एक अच्छी बढ़त हमें देखने को मिल रही है। और हमें पूरी उम्मीद है कि NHPC में और बड़ी बढ़त होंगी, क्योंकि आ, कई बड़ी डील्स ऑलरेडी इन्होंने साइन की है। जीपीसीएल के साथ, गुजरात गवर्नमेंट के साथ 4000 करोड़ की डील इन्होंने साइन की और ऐसी कई सारी चीज़ें यहाँ पर हैं जो इसमें इस, इस स्टॉक को पॉजिटिव बनाती है। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की अगर मैं बात कर लूँ तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखोगे तो 100% बाइंग के लिए कहा जाता है, 100% लोगों की ओर से बाय करने के लिए यहाँ पर कहा जाता है। इस चीज़ के ऊपर आप ध्यान रखो। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की भी अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो एफ की होल्डिंग है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर अब इंक्रीज़ होने वाली है। एफ की होल्डिंग जो यहाँ पर कम हो रही थी वो अब कहीं ना कहीं इंक्रीज़ हो जाएगी। दिसंबर 2023 तक 7.38% है और ये सितंबर 2023 के बाद थोड़ी डाउन गई थी, बट इसमें अभी फिर से एक बड़ा हाइक आ सकता है, ठीक है। इसके ऊपर भी आप पॉजिटिव रह सकते हो। तो ओवरऑल NHPC में अगर देखें तो आपको आने वाले टाइम में और अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। फरवरी में तो दो बड़ी न्यूज़ आनी पक्की है, डिविडेंड और वाइन प्रोजेक्ट से रिलेटेड कोई बड़ी डील। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना, फिर ही इन शेयर्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, निफ्टी बैंक निफ्टी के अपडेट के साथ साथ चार्ट एनालिसिस भी काफ़ी ईजी तरीके से सीखने को मिलेगा, जाकर चेकआउट कर लेना। Thank you.